मीराबाई का जन्म कुड़की गांव के एक राज परिवार में हुआ था। मीराबाई बचपन से ही कृष्ण भक्ति में लीन थी। तो चलिए मीराबाई के जीवन में प्रकाश डालते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए हमारे चैनल Rgyan को लाइक करें, शेयर करें और Subscribe करना ना भूलें। अगर बात करें दस्तावेजों की तो दस्तावेजों के अनुसार मीराबाई का जन्म राजस्थान के एक राजपूत घराने में सन उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। इनके पिता का नाम रतन सिंह राठौड़ और माता का नाम वीर कुमारी था। मीराबाई अपनी माता की इकलौती संतान थी। जब मीरा बच्ची थी तब उनके पिता का निधन हो गया था। कृष्ण के प्रति मीरा की भक्ति। बहुत समय पहले की बात है जब बालिका मीरा महल में खेल रही थी। उस समय उनके कानों में कुछ संगीत की आवाज़ सुनाई दी। संगीत की आवाज़ सुनकर मीरा भागकर महल के प्रसाद पर गई और झरोखे से बाहर झांकने लगी। तभी मीरा ने देखा कि रास्ते से एक बारात निकल रही है। उस बारात को देखकर मीरा ने सेविकाओं से उसके बारे में पूछा तो सेविका ने बताया कि ये लोग शादी के लिए जा रहे हैं, इस डोली में वर वधू हैं। लेकिन मीरा में बचपना इतना था कि उनको ये नहीं पता था कि पति क्या होता है और शादी किसे कहते हैं। ये सब देखकर मीरा के मन में कुछ उत्सुकता जागी और वो भागते हुए अपनी माँ के पास आई। माँ से आकर पूछा, माँ ये वर क्या होता है और मेरा वर कौन है? मीरा का ये सवाल सुनकर माँ जोर जोर से हंसने लगी। उसके बाद मैं मीरा का हाथ पकड़ के पूरे घर में घूमने लगी और अपने हाथ से कृष्ण जी की मूर्ति की ओर इशारा करते हुए कहा कि ये तुम्हारे वर हैं। माँ ने इस बात को मीरा से कह तो दिया, लेकिन माँ को ये नहीं पता था कि मीरा इस बात को सच मानकर सारी जिंदगी इनके नाम कर बैठेगी और कृष्ण पर अपना सर्वस्व न्यौछावर कर जोगिन बन जाएगी। मीरा धीरे धीरे बड़ी हो रही थी, इसलिए परिवार वालों को उनके विवाह की चिंता होने लगी। लेकिन जब भी मीरा से विवाह की बात होती तो मीरा कहती कि उनका विवाह तो भगवान श्री कृष्ण से हो चुका है। घर वाले उनकी बात को बचपना समझकर अनदेखा कर देते थे। इस दौरान मीरा कृष्ण परंपरा व उनके उपदेशों से अच्छी तरीके से परिचित हो चुकी थी और वे कृष्ण भक्ति में अपने आप को लुभाने लगी।
उसके बाद मीरा की शादी मेवाड़ के एक सिसोदिया परिवार में हुई। उनके पति उदयपुर के महाराजा भोजराज थे। विवाह के कुछ समय बाद ही उनके पति का देहांत हो गया। पति की मृत्यु के बाद ससुराल में मीराबाई पर अत्याचार होने लगा और मीरा के देवर राणा विक्रमजीत को इनके यहाँ साधु संतों का आना जाना देखकर अच्छा नहीं लगा। पति के परमलोकवास के बाद मीरा की भक्ति दिन पे दिन बढ़ती जा रही थी। ये मंदिरों में जाकर वहाँ मौजूद कृष्ण भक्तों के सामने कृष्ण जी की मूर्ति के आगे नाचती रहती थी। पति की मौत के बाद मीरा अध्यात्म में और भी ज़्यादा रम गई। उनका ज़्यादातर वक्त कृष्ण भक्ति में व्यतीत होने लगा। मीराबाई घंटों मंदिरों में बैठी रहती और भजन गाती। उन्हें सुनने के लिए दूर दूर से लोग आने लगे और भीड़ जुटने लगी, लेकिन परिवार वालों को ये सब कुछ रास नहीं आ रहा था। परिवार वालों ने मीरा को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन मीरा नहीं मानी तो उनको विष दे दिया गया। लेकिन ऐसा माना जाता है कि मीरा पर विष का कोई असर नहीं हुआ। इसके बाद भी कई बार मीरा को मारने का प्रयास किया गया, लेकिन सारे प्रयास असफल रहे और थक हार कर मीरा सारे भव बंधनों को त्याग कर दोबारा से वृंदावन की कुंज गलियों में लौट गईं। अब तक भोजराज समझ चुके थे कि मीराबाई को वैभव की ओर नहीं लाया जा सकता। भोजराज ने मीराबाई को सलाह दी कि तुम्हें कुछ रचना करनी चाहिए। उनकी सलाह को मानकर मीरा ने लिखना शुरू कर दिया। जल्द ही उनकी ख्याति दूर दूर तक फैल गई। उसके बाद वृंदावन में मीरा घूम घूम कर कृष्ण भजन गाने लगी और भजन रचना भी करने लगी थी। ऐसा कहा जाता है कि मीराबाई ने तकरीबन पाँच हजार कविताएं और भक्ति गीतों की रचना की थी। हालांकि आज इनमें से केवल आठ सौ रचनाओं के बारे में ही पुख्ता तौर पर जानकारी मिलती है। अपने आखिर दिनों में मीराबाई द्वारका चली गई और वहीं कृष्ण भक्ति में अपना सर्वस्व त्याग करते हुए पंद्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में सदा के लिए अपने गिरधारी की शरण में गोलोकधाम चली गई। अभी के लिए इतना ही। हम फिर लेकर आएंगे कुछ नई वीडियोस। धन्यवाद।